भले ही अमेरिका अपने आप को दुनिया का सुपर पावर मानता हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि रूस दुनिया का एक छोटा और गरीब देश है। भले ही रूस के पास पैसे कम हो, यहाँ तक कि रूस की इकोनॉमी भारत से भी छोटी है, लेकिन देखा जाए तो रूस अमेरिका को सीधा टक्कर देता है, चाहे वो किसी भी मामले में हो। और सबसे बड़ी बात, रूस के पास ऐसे ऐसे हथियार हैं जो कि आज भारत और चीन के पास भी नहीं है। उसी का जीता जाता उदाहरण है S-500 air defence system. ये दुनिया का एक ऐसा हथियार है जिस पे पूरी दुनिया की नज़र है। सच कहें तो अमेरिका को भी इससे कहीं ना कहीं डर लगता होगा। लेकिन गुड न्यूज़ ये है, ये air defence system भारत को मिल सकता है। जहां आपको पता होगा, भारत काफ़ी लंबे समय से S-400 के लिए रूस से मिन्नतें कर रहा है और अभी तक भारत को S-400 नहीं मिले हैं। हालांकि ये S-400 चीन और टर्की जैसे देशों को मिल जाते हैं। तो यही बात है कि भारत को अब इसका एक और तोड़ खोजना था, जो था S-500। और Russia के एक रिपोर्ट के अनुसार ऐसा बताया गया है कि Russia चाहता है कि वह अपना S-500 का जो पहला कॉन्ट्रैक्ट है वो भारत के साथ साइन करे। हालांकि इस रेस में टर्की और चीन भी हैं, लेकिन रूस नहीं चाहता कि इनको ये हथियार दें। यानी कि आने वाले समय आप देख सकते हैं कि भारत के पास भले ही S-400 ना हो या हो भी, लेकिन भारत को S-500 आराम से मिल जाएंगे। रूस का कहना है कि उसने अपने S-500 के लिए जितनी भी ज़रूरी टेस्ट थे उसको कंप्लीट कर लिया है और यह एक तरह का surface to air defence system है जो कि रूस की आर्मी नेवी को दी जाएगी। यानी कि एक बार इसका कंप्लीशन हो गया, यानी कि रूस की आर्मी को ये सारे air defence system दे दिए गए, तो उसके बाद भारत को मिलने की उम्मीद है। क्योंकि Russia का भी यही मानना है कि पहले वो अपने देश को मजबूत करना चाहता है, उसके बाद ही वो भारत को देगा। और एक रिपोर्ट के अनुसार ऐसा भी कहा जाता है कि ये दुनिया का सबसे बेस्ट air defence system होने वाला है, जिसका तोड़ किसी के पास नहीं है। हालांकि इसमें कोई नई बात नहीं है कि इसका लेना देना सीधा सीधा S-400 से है, क्योंकि ये S-400 का ही एक एडवांस वर्जन है जिसकी रेंज भी अच्छी है और एक्यूरेसी भी अच्छी है और टाइम ऑफ रिस्पॉन्स जो है वो बहुत ही अच्छा है S-400 के कंपेरिजन में। तो अगर भारत को S-400 नहीं भी मिलता है तो भी कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि अगर भारत को S-500 मिल जाता है, और ये भी अच्छी बात है कि भारत दुनिया का इकलौता बायर होने वाला है S-500 का, तो इसको मिलने की भी जो चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर बात करें इसकी रेंज के बारे में, तो इसकी रेंज S-400 से कहीं ज़्यादा है। एक ऐसे रिपोर्ट के अनुसार ऐसा माना जाता है कि यह किसी भी एयरक्राफ्ट को लगभग 500 किलोमीटर की दूरी से ही ट्रैक कर सकता है और टारगेट कर सकता है। यानी कि चाहे वो स्टेल्थ हो या supersonic, hypersonic, fifth generation, six generation, कुछ भी हो, 500 किलोमीटर की दूरी से ही आराम से उसको ट्रैक करके डिस्ट्रॉय कर सकता है। लेकिन अगर वही कोई इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है तो उसको लगभग 600 किलोमीटर की दूर से ही ट्रैक और टारगेट कर सकता है। यानी कि आप कह सकते हैं कि बहुत लंबी दूरी पर भी ये अपने टारगेट को अचीव कर सकता है। ये एक साथ 10 मिसाइलों को ट्रैक कर सकता है और उनको डिस्ट्रॉय भी कर सकता है। यानी कि Russia अपने बॉर्डर में घुसने से पहले ही, चाहे वो अमेरिका, चीन या किसी भी देश के एयरक्राफ्ट हों, उनको आराम से डिस्ट्रॉय कर सकता है। अगर ये air defence system भारत को मिलते हैं तो भारत, पाकिस्तान और चीन की हालत बड़े आराम से ख़राब कर देगा। Russia इसमें दो तरह के मिसाइल का यूज़ करता है किसी भी टारगेट को इंटरसेप्ट करने के लिए, यानी कि पहला 77N6N1 और N2, ये दो तरह के ऐसी मिसाइलें हैं जो कि इंटरसेप्ट करने के लिए यूज़ होती हैं और इनकी एक्यूरेसी इतनी अच्छी है कि ये किसी भी हाइपरसोनिक मिसाइल या किसी भी एयरक्राफ्ट जो कि 5 मैक की स्पीड से भी ज़्यादा की स्पीड से आ रही हो, आराम से इंटरसेप्ट करके और इतनी शॉर्ट रिस्पॉन्स टाइम में, यानी कि 3 से 4 सेकेंड में रिस्पॉन्स करता है, यानी कि दुश्मन को संभलने का मौका मिले उससे पहले इसका रिस्पॉन्स हो जाता है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना घातक हो सकता है, किसी भी एयरक्राफ्ट को बचने का मौका भी नहीं मिलेगा। और रूस का तो यहाँ तक मानना है कि ये सिर्फ हाइपरसोनिक और एयरक्राफ्ट के लिए ही नहीं बना है, बल्कि अगर कोई सैटेलाइट भी है जो कि पृथ्वी के लो ऑर्बिट में है तो ये उसको भी आराम से डिस्ट्रॉय कर सकता है। और इसके अलावा फिफ्थ जनरेशन के जितने भी एयरक्राफ्ट हैं उनको भी। अब आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ज़मीन पर तो ये वार कर ही सकता है, बल्कि आसमान में जो सैटेलाइट हैं वो भी इससे नहीं बच सकते हैं। अब ऐसे में अगर ये air defence system भारत के और चीन के बॉर्डर पर लगा दिया जाए तो आप अंदाज़ा लगाइए कि चीन के कोई भी एयरक्राफ्ट की इतनी हिम्मत नहीं होगी तो इंडियन टेरिटरी में प्रवेश भी कर सके। और पाकिस्तान तो वैसे भी सोच भी नहीं सकता इस बारे में, क्योंकि उसकी हालत वैसे ही बहुत ख़राब है और वो अपने थोड़े से संसाधन में इतना बड़ा रिस्क लेने की करेजा तो शायद ही उसके पास होगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारत ही है जो S-500 लेना चाहता है। इससे पहले एक कंट्रोवर्सी सामने आई थी जिसमें टर्की के प्रेसिडेंट यानी अर्दोगान ने कहा था कि जैसा कि टर्की और रूस एक साथ मिलकर हाइपरसोनिक S-500 का निर्माण कर रहे हैं, इससे ये पता चलता है कि आने वाले समय में ये दोनों देश यानी अंकारा और मॉस्को एक साथ हाइपरसोनिक S-500 का प्रोडक्शन करेंगे। लेकिन ये बात पूरी तरह से सही नहीं थी। इसके बाद ही इस बात को लेकर काफ़ी विवाद हुआ कि air defence system S-500 को टर्की का क्या मदद चाहिए और Russia की तरफ से इसके बारे में कोई स्टेटमेंट नहीं दिया गया। हालांकि टर्की के पास S-400 भले ही हो, बट S-500 के निर्माण में टर्की का कोई योगदान नहीं है। हालांकि टर्की चाहता ज़रूर था कि उसको मिलकर बनाएं और फिर अचीव भी कर लें और बड़े आसानी से टर्की को S-500 मिल जाते, लेकिन Russia ने ऐसा होने नहीं दिया। Russia ने इस बात से पूरी तरह अपना पल्ला झाड़ लिया कि S-500 तो हम अकेले ही बनाएंगे। इसके बाद चाइना भी चाहता था कि Russia से S-500 ले ले, लेकिन चीन को भी S-500 नहीं मिला। Russia ने सिर्फ और सिर्फ कहा है, आप अंदाज़ा लगाइए कि डेप्यूटी PM जो यूरी बोरिसोव हैं Russia के, उन्होंने कहा कि भारत S-500 का सबसे पहला खरीदार होने वाला है। इस बात का मतलब ये है कि दुनिया में सबसे पहले अगर किसी को S-500 मिलेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ भारत को होगा। हालांकि भारत को मिलने वाले S-500 में और रशियन आर्मी को मिलने वाले S-500 में थोड़ा सा अंतर होगा, क्योंकि वो यहाँ के ज्योग्राफी को ध्यान में रख के और चैलेंजेस को ध्यान में रख के डिज़ाइन किया जाएगा। लेकिन S-500 तो S-500 ही है, चाहे वो किसी भी तरह का हो और कैसा भी हो। अगर भारत आता है तो उससे चीन और पाकिस्तान की नींदें तो आराम से उड़ जाएंगी और आने वाले समय में चीन और पाकिस्तान किसी भी तरह का एयर स्ट्राइक करने के बारे में हज़ार बार सोचेंगे और अगर कर भी देते हैं तो उनको हासिल कुछ नहीं होने वाला है सिवाय बर्बादी के। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि भारत को S-400 के बजाय S-500 ही ले लेना चाहिए, क्योंकि इसके जो एडवांटेज हैं वो S-400 से कहीं ज़्यादा है। और अगर Russia का मूड भी अच्छा है, भारत को देना चाहता है, तो भारत को लेट नहीं करना चाहिए। आपको क्या लगता है मुझे ज़रूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।